Hello traders, welcome back to my channel. चलो देख लेते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में क्या व्यूज बन रहे और कल कौन से स्टॉक्स हम यहाँ पर ट्रेड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम का चार्ट लगा हुआ है और हमने जो कल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस वाला लेवल डिस्कस किया हुआ था, एक हॉरिजॉन्टल लेवल था। आप यहाँ पर देख सकते हो कि प्राइस ने यहाँ पर रिजेक्शन लिया हुआ था प्रीवियसली और अभी भी प्राइस यहाँ पर से रिजेक्शन ले रहा है। इस लेवल के ऊपर से सेलर्स आ रहे हैं और मार्केट को नीचे लेकर आ रहे हैं। वो लेवल कौन सा था? 18,342 का प्राइस इसके ऊपर एक पॉजिटिव क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है। अभी अगर हम यहाँ पर प्राइस एक्शन देखेंगे तो आज की कैंडल से ही आपको पता चल जाएगा कि मार्केट ने ऊपर ओपनिंग दिखाया और मार्केट अभी नीचे आ रहा है और प्राइस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आ रहा है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मान लेते कि कल यहाँ पर से मार्केट गैप अप ओपन हो जाता है या फिर रेंज में ओपन होके ऊपर बढ़ने लगता है, तो क्या ये हम डायरेक्टली यहाँ पर 18,604 जो कि हमारा ऑल टाइम हाई का रेजिस्टेंस है इसका टारगेट रखेंगे या फिर बीच में यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस है? तो मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा कि यहाँ पर भी एक इंपॉर्टेंट फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये जो प्रीवियस पुल बैक था इसे अगर हम फिबोनाची एक्सटेंशन का टूल लगाएंगे तो आप सिंपली देख सकते हो कि ये 1.272 का जो लेवल है यहाँ पर अभी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। इसी वजह से ये लेवल मैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कर लेता हूँ। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल है, लेवल है 18,460 का। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं कि 15 मिनट में यहाँ पर से क्या स्ट्रक्चर बन रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन के बारे में हमने यहाँ पर बात की हुई थी। प्राइस यहाँ पर बहुत ही अच्छे से सपोर्ट भी ले रहा था और अभी भी प्राइस यहाँ पर आ चुका है। अभी हमारे सामने स्ट्रक्चर एकदम क्लियर है। अगर आप देखोगे तो ये हमारा इंपॉर्टेंट स्विंग हाई का लेवल है जो कि हमने डेली टाइम फ्रेम में ड्रॉ करके रखा है। और प्राइस सिंपल से क्या कर रही है, प्राइस ने यहाँ पर ऊपर गया, रिजेक्शन हुआ, एक लोअर हाई बनाया, फिर से प्राइस यहाँ पर रिजेक्ट होके अपने इंपॉर्टेंट सपोर्ट पे आ चुका है। अभी हमारे सामने तो एकदम स्ट्रक्चर क्लियर है कि यहाँ पर एम टॉप पैटर्न यहाँ पर बन रहा है, एम टॉप टाइप पैटर्न बन रहा है। सिर्फ हमें क्या देखना है, ये जो यहाँ पर नेकलाइन बन रही है इसका अगर कल प्राइस यहाँ पर से ब्रेकडाउन कर देता है तो कोई भी पुल बैक देखकर जरूर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। एक हायर प्रोबेबिलिटी शॉर्ट के ट्रेड्स यहाँ पर बनने वाले हैं। और अगर हम बात करेंगे कि यहाँ पर हमारे लिए टारगेट क्या होगा, तो मैं आपके सिंपल ये जो हॉरिजॉन्टल लेवल है आपके साथ में शेयर करना चाहूंगा। ये एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल लेवल है। लेवल कौन सा है? 18,176 का। अगर आप देखोगे प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया था, रेजिस्टेंस लिया था, प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया था, प्राइस ने यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया होता। इस वजह से मेरे लिए तो अगर प्राइस यहाँ पर से नीचे गिरना स्टार्ट हो जाता है और ये जो हम कह सकते हैं कि लो लगाता इसका भी ब्रेकडाउन कर देता है, तो जरूर हम यहाँ पर से 18,176 का लेवल देख सकते हैं। एक अच्छा टारगेट हमारे लिए यहाँ पर शॉर्ट साइड में बन सकता है। बट यस, मार्केट यहाँ पर अच्छे से ऊपर बढ़ रहा है, इसी वजह से हमें लॉन्ग साइड के भी ट्रेड्स कंसिडर करने। तो अगर प्राइस यहाँ पर छोटा सा गैप अप ओपनिंग दिखाता है या फिर रेंज में ओपन होके ऊपर बढ़ने लगता है तो सिंपल मैं आपको एक हॉरिजॉन्टल लेवल बताना चाहूँगा। ये जो लेवल है आप अपने चार्ट के ऊपर ड्रॉ कर सकते हो, 18,367 का लेवल है। ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चरल लेवल है। अगर प्राइस कल इसे क्रॉस कर रहा है तो इस लेवल के ऊपर मैं लॉन्ग जाना चाहूंगा। फर्स्ट टारगेट ये जो स्विंग हाई यहाँ पर लगाया था इसका रख सकते, और सेकंड टारगेट यहाँ पर हमने जो डेली टाइम फ्रेम में फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल जो फाइंड किया था 18,460 का, डायरेक्टली प्राइस यहाँ तक जा सकता है। इसी वजह से अगर ये स्विंग यहाँ पर से क्रॉस कर रहा है, ये लेवल यहाँ पर से क्रॉस कर रहा है, तो बहुत ही बड़े टारगेट से ऊपर के डायरेक्शन में भी और डाउन डायरेक्शन में भी हमारे लिए यहाँ पर टारगेट्स अच्छे बन सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गई हमारे निफ्टी के ट्रेड्स। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं बैंक निफ्टी में किस तरीके का सेटअप बन रहा है। अगर हम यहाँ पर से डेली टाइम फ्रेम में चलेंगे तो बैंक निफ्टी अपने ऑल टाइम हाई का जो रेजिस्टेंस था इसका तो ब्रेकआउट करने में यहाँ पर कामयाब हो चुका है, यहाँ पर सक्सेसफुल हो चुका है। बट अगर आप यहाँ पर देखोगे इस लेवल के ऊपर हमें एक भी पॉजिटिव क्लोजिंग नहीं दिखी है, एक भी ग्रीन कैंडल यहाँ पर नहीं दिखी है। सारे रेड कैंडल, सारे यहाँ पर मार्केट ओपन ऊपर हो रहा है और नीचे क्लोजिंग दे रहा है। इसका मतलब प्राइस को यहाँ पर से रिजेक्शन मिल रहा है। और अभी यहाँ पर किस तरीके का कैंडलस्टिक स्ट्रक्चर बन रहा है ये अगर हम थोड़ा सा यहाँ पर देखेंगे तो प्राइस यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बन रहा है। इसका मतलब यहाँ पर से हमें कल एक ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखने को मिल सकता है, एक ट्रेंडिंग मार्केट हमें कल देखने को मिल सकता है। किस तरीके से ट्रेड करना है, अगर हम यहाँ पर से 15 मिनट टाइम फ्रेम में चलेंगे तो सिंपल मैंने आपको कल क्या ट्रेड बोला था, हमने यहाँ पर ये राइजिंग चैनल पैटर्न भी डिस्कस किया था जो कि बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। आज भी आप देख सकते हो कि मार्केट ऊपर गया बट सेम लेवल से नीचे गिरा। और मैंने आपको लॉन्ग भी, लॉन्ग के लिए भी यही लेवल बोला था कि अगर 42,232 का लेवल यहाँ पर से ब्रेकआउट होता है देन हम यहाँ पर से लॉन्ग लेने वाले हैं। और, और कल भी हम सेम प्लान यहाँ पर फॉलो करने वाले हैं। अगर प्राइस ये लेवल यहाँ पर से ब्रेकआउट कर देता है तो ही हम यहाँ पर से लॉन्ग के ट्रेड्स लेंगे। फर्स्ट टारगेट रहेगा ये जो स्विंग हाई लगाया था इसका रख सकते हैं, और प्राइस अगर इसका भी ब्रेकआउट कर रहा है तो यहाँ पर से भी बहुत ही अच्छे one is to three, one is to four, one is to five तक के टारगेट्स इजीली अचीव हो सकते हैं। ठीक है ना। और अगर हमें शॉर्ट जाना है तो ये जो स्ट्रक्चरल लेवल हमने यहाँ पर डिफाइन करके रखा है ये बहुत ही अच्छे से काम कर रहा है। अगर प्राइस इससे क्रॉस डाउन कर रहा है तो इसके नीचे हम बहुत ही अच्छे शॉर्टिंग के ट्रेड्स ले सकते हैं। बट ध्यान रखना है कि 41,837 ये हमारा डेली टाइम फ्रेम वाला स्विंग हाई का लेवल है। इसी वजह से कोई भी ट्रेड अगर आप ले रहे हो तो वो हमें यहाँ पर एग्जिट करना ही होगा, क्योंकि प्राइस यहाँ पर सपोर्ट ले सकता है और ऊपर बढ़ सकता है। क्योंकि अगर आप स्ट्रक्चर देखोगे तो प्राइस क्या कर रही थी, यहाँ पर से नीचे से ऊपर अच्छे से आ रही थी, देन मार्केट यहाँ पर आया, डबल टॉप पैटर्न बनाया, मार्केट नीचे गिरा। देन मार्केट ने हमारा जो स्विंग हाई का लेवल है इसके ऊपर ओपनिंग दिखाया और प्राइस यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है। हो सकता है कि मार्केट इस लेवल का रीटेस्ट करने के लिए आए, यहाँ पर कोई रिवर्सल पैटर्न बनाए और प्राइस फिर से अपने अप ट्रेंड में मूव करना चालू कर दे।
इसी वजह से अगर हम कोई भी शॉर्ट के ट्रेड्स लेने हैं तो वो हमें यहाँ पर एग्जिट करने ही पड़ेंगे। और फिर अगर प्राइस यहाँ पर से ब्रेक डाउन कर रहा है तो न्यू ट्रेड्स हम ले सकते हैं, डायरेक्टली टारगेट हम इस वाले ट्रेंड लाइन का रख सकते हैं। या फिर अगर आपको बीच के टारगेट्स रखते हैं तो ये गैप जो है वो गैप आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट गैप करेगा, सेकंड टारगेट ये ट्रेंड लाइन करेगा, जो कि हमने 15 मिनट में यहाँ पर बहुत ही अच्छी चैनल पैटर्न की ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी है। ठीक है, तो ये दो ट्रेड्स यहाँ पर बनने वाले हैं। बट बैंक निफ्टी में इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बन रहा है, इसी वजह से एक अच्छा ब्रेकआउट ट्रेड हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। ये सिर्फ ध्यान में रखना है। और अगर हम यहाँ पर से थोड़ा सा स्टॉक्स के बारे में बात करें तो सबसे पहला स्टॉक यहाँ पर मैंने सिलेक्ट किया एच डी एफ सी बैंक। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छे फिबोनाची ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन के लेवल पे आ चुका है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर H D F C bank ने बहुत ही अच्छे रिटर्न्स दिए डेली टाइम फ्रेम में, बट अगर आप यहाँ पर देखोगे तो एक प्रॉफिट बुकिंग लेवल पे वो आ चुका है। हमने सिंपल क्या किया हुआ है यहाँ पर फिबोनाची ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का टूल प्रीवियस ट्रेंड को लगा दिया है। अभी प्रीवियस ट्रेंड आपको सिंपल ये दिख रहा होगा कि ये इंपल्स मूव, ये रिट्रेसमेंट और एक ये इंपल्स मूव। तो मैंने क्या किया, ये जो यहाँ पर बॉटम एंड टॉप लगा है इसे फिबोनाची ट्रेंड बेस्ड एक्सटेंशन का टूल लगा दिया और यहाँ पर वन करके जो रेशो आ रहा है प्राइस एग्जैक्टली यहाँ पर रिजेक्ट हो रहा है और यहाँ पर जाके एक अभी इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बन रहा है। इसी वजह से हमें कल ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। हो सकता है कि डाउन साइड में प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिले और अगर ये वन करके रेशियो अपसाइड में ब्रेकआउट होता है तो और एक इस तरीके का इंपल्स मूव हमें अपसाइड में देखने को मिल सकता है। तो सिंपल ये लेवल्स मार्क कर लीजिएगा, ये हमारी हॉरिजॉन्टल लेवल और ये ट्रेंड लाइन, जिस भी डायरेक्शन में मार्केट क्रॉस कर रहा है उस डायरेक्शन में हम ट्रेड लेने वाले और एटलीस्ट हमें यहाँ पर वन इस टू थ्री का तो टारगेट रखना ही है, वो इजीली मिल जाएगा क्योंकि प्राइस यहाँ पर इनसाइड बार कैंडलस्टिक पैटर्न बना रहा है और इंपॉर्टेंट लेवल पे बना रहा है। ठीक है ना। तो ये हो गई हमारी H D F C bank के analysis. नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है आईसीआईसीआई बैंक। आईसीआईसीआई बैंक मैंने आज भी टेलीग्राम पे आपके साथ में शेयर किया हुआ था, होप आपने यहाँ पर ट्रेड लिया होता। जब मार्केट यहाँ पर ब्रेकडाउन कर रहा था तो सिंपल मैंने क्या बोला था कि मार्केट यहाँ पर ब्रेकडाउन तो कर लिया है, यहाँ पर से मैं एक पुल बैक का वेट कर रहा हूँ। यहाँ पर मैंने भी एंट्री ली हुई थी फाइव मिनट टाइम फ्रेम में, देन मार्केट यहाँ पर से बहुत ही अच्छे से गिरा, अगेन एक रिट्रेसमेंट, देन अगेन गिरा, बट मैं एक बहुत ही शार्प मूव यहाँ पर से एक्सपेक्ट कर रहा था जो कि मुझे नहीं मिली। बट येस, कल यहाँ पर से हमें मिल सकती है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसका ब्रेकडाउन हो रहा है। सिंपल हमें क्या करना है, आज का यहाँ पर स्ट्रक्चरल लो मार्क करना है, जैसे ये क्रॉस डाउन करता है कोई भी पुल बैक देखकर हम यहाँ पर से शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। One is to two, one is to three के यहाँ पर टारगेट्स मिल सकते हैं। और सिंपल ये ट्रेंड लाइन भी आप ड्रॉ कर सकते हो, ये ट्रेंड लाइन का भी आप यहाँ पर टारगेट रख सकते हो। ठीक है ना। तो इतना सिंपल यहाँ पर स्टॉक्स में सेटअप बन रहे और निफ्टी बैंक निफ्टी के analysis भी आपके साथ में मैंने शेयर कर दिए। तो होप आपको ये पूरे analysis समझ में आ गई होगी, पसंद आ गई होगी। अगर analysis पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.